ब्रो ये स्कॉलरशिप एन टी बी category के लिए होते हैं या बस ओपन? इसका आंसर भी वीडियो में आपको मिलेगा। आ, कितने पैसे मिलते हैं स्कॉलरशिप में, इसका भी आंसर मैं आगे आपको दूंगा। और आपकी तरफ से ही बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे कि अगर हम ऑल इंडिया कोटा से एडमिशन लेते हैं तो हमारी फ़ीस में कितना ये मिलेगा हमको डिस्काउंट? बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा से एडमिशन लोगे, कोई भी कैटेगरी होने दो, फिर O B C, open, S T, S C, कोई भी कैटेगरी होने दो, अगर आप ऑल इंडिया कोटा से एडमिशन लेते हो तो आपको फुल फीस भरनी पड़ेगी, which is almost one lakh thirty thousand to forty thousand. Okay, आगे की स्लाइड देखते हैं। यहाँ पे भी कुछ कमेंट्स हैं हमारे पास। ब्रो मैं यू पी से हूँ, जनरल कैटेगरी से, फ़ीस कितनी है, मेरे पेरेंट्स की इनकम लेस देन एट लाख है, मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं? इसका भी आंसर मैं आगे जाके करूँगा। एंड uh, मैं आपको बता दूँ कि ऑल इंडिया कोटा के लिए कोई भी स्कॉलरशिप एप्लीकेबल नहीं होती, एक्सेप्ट एक स्कॉलरशिप है जो है हमारी टाटा स्कॉलरशिप। तो ये टाटा स्कॉलरशिप भी कब एप्लीकेबल होगी? जब आप MBBS में एडमिशन ले लेंगे, फर्स्ट ईयर में आप एग्ज़ाम देने के बाद आपको अगर सेवेंटी फाइव परसेंट आते हैं, यानी आप डिस्टिंक्शन स्कोर करते हो, तभी आपको ये स्कॉलरशिप मिल सकती है। एंड MBBS में डिस्टिंक्शन स्कोर करना मतलब हार्ड है थोड़ा सा, मतलब इम्पॉसिबल नहीं है, हार्ड है थोड़ा सा, फिर भी अगर आप कर लेते हो तो आपको ये स्कॉलरशिप मिल सकती है। ठीक है, मैंने यहाँ पे भी समझाया है उनको कमेंट में। एंड एस टी कैटेगरी की स्कॉलरशिप मिलती है, मिलती है तो कितनी मिलती है, इसका भी आंसर करेंगे आगे वीडियो में हम। uh, अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं स्कॉलरशिप के बारे में, समझना चाहते हैं कि स्कॉलरशिप क्या है, स्कॉलरशिप कैसे मिलती है, कितनी मिलती है, कौन से कौन से स्कॉलरशिप्स है, स्टेट वालों को मिलेगी, ए I Q वालों को मिलेगी, तो प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा। जल्दी वीडियो स्टार्ट करेंगे हम। आ, हो ही गया, उससे पहले हमारा इंट्रोडक्शन थोड़ा सा। आप देख रहे हैं VLOGO MEDICAL, मैं हूँ Vivek, second year, sorry second year खत्म हो गया, third minor student at T N M C Mumbai. ये मुझे देख के क्या ही करोगे, चैनल देख लो बस, इलेवन के सब्सक्राइबर्स है अपने पास। अगर आप भी फैमिली में ऐड होना चाहते हो तो अब भी वो जो सब्सक्राइब का बटन है दबा दो, जल्दी जाके दबाना प्लीज़। ठीक है, ओके। तो पहली बात मैं आपको स्कॉलरशिप समझाना चाहूँगा कि स्कॉलरशिप एग्जैक्टली होता क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे ओपन कैटेगरी का फीस स्ट्रक्चर। ठीक है, ये रहा all India quota student and open category. तो इनके लिए फीस कितनी है, one lakh thirty nine thousand almost, समझे? मतलब ये क्या कर रहे हैं, फुल फीस भर रहे हैं। और बाकी देखो ये जो रिजर्व कैटेगरीज है ये कितनी फीस भर रहे हैं, thirteen thousand. E W S कितने भर रहे हैं, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। तो इसका मतलब तो इंस्टीट्यूशन लॉस में जा रहा है, राइट? तो ये लॉस की भरपाई करेगा कौन? तो ये करेगा हमारी स्कॉलरशिप। ठीक है, समझे? तो एक एग्जांपल से समझाता हूँ मैं आपको। मैं भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ एंड मैं थर्टीन थाउजेंड फीस भरता हूँ ऑलमोस्ट। एंड ये मेरा स्कॉलरशिप का आ, क्या बोल सकते हो आप, कूपन है। ठीक है, तो इस कूपन में साफ साफ दिखाई दे रहा है आपको कि कितना इंस्टीट्यूट को जाता है। देखिए मैं समझाता हूँ, ये देखो, ये जो अमाउंट है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, दो इंस्टॉलमेंट होती है Mahadbt की स्कॉलरशिप है, ठीक है। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में देखो fifty one thousand nine hundred and fifty, ये कहाँ जा रहा है? इंस्टीट्यूट, समझे कहाँ जा रहा है? इंस्टीट्यूट। जिस भी आप कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो, ये जो अमाउंट है वो कॉलेज को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। और मेरे अकाउंट में कितने आ रहे हैं? Three thousand six hundred and seventy five. ये होगी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। सेकेंड इंस्टॉलमेंट में भी सेम। इसका मतलब समझे आप, मैंने फ़ीस भरते टाइम कितनी भरी थी? थर्टीन थाउजेंड, बराबर। बाकी की फ़ीस कहाँ से वसूल हो रही है? Mahadbt की स्कॉलरशिप। यही तो है स्कॉलरशिप का क्या बोलते हैं हम, नॉलेज। बाकी लोग को क्या लगता है कि स्कॉलरशिप आ रही है मतलब एक लाख रुपए हमारे अकाउंट में आएंगे, वो हम अपने हिसाब से खर्चा करेंगे, कुछ इंस्टीट्यूट को देंगे, कुछ खुद के पास रखेंगे। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होता है। आ, शायद आप समझ गए होंगे ये टिकट से कि स्कॉलरशिप एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है। अगर आप नहीं समझे हो तो फिर भी कमेंट में बता देना, दूसरी वीडियो चाहिए दूसरी वीडियो बना दूंगा, कमेंट में मैं ज़्यादातर आपको आंसर कर दूंगा, ठीक है। जैसे हमने समझ लिया Mahadbt scholarship fees cover up करता है, ना कि आपकी जेब भरने का काम करता है, ठीक है। पूरा अमाउंट बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं होता है, बड़ा अमाउंट होता है इंस्टीट्यूट को ट्रांसफ़र, बाकी अमाउंट बचा हुआ अमाउंट हमारे अकाउंट में आता है, ठीक है। समझे कैसे रिकवर होता है। अब इसके बाद ना मैं थोड़ा आपको फ़ीस स्ट्रक्चर समझाना चाहूँगा। बहुत लोग का डाउट होता है कि फ़ीस स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है। ये है आर जी एम सी का फ़ीस स्ट्रक्चर ठाणे का। ये मुझे बहुत आ, मतलब करीब लगा, बहुत सारे कॉलेजेस के एकदम करीब था। एक्यूरेट तो नहीं बोल सकते बट ठीक है, थोड़ा सा प्रीसाइज है, बाकी कंपेरेबल है, ठीक है। अब ये देखो, ओपन कैटेगरी और ऑल इंडिया कोटा कैटेगरी की फ़ीस होती है almost one lakh forty thousand rupees, ठीक है। बाकी रिजर्व कैटेगरीज की फ़ीस होती है थर्टीन थाउजेंड, यहाँ पे लिखी है थर्टीन थाउजेंड, लेकिन ये डिपेंड नहीं करता, मतलब डिफरेंट हो सकती है फीस, जैसे seven thousand to fifteen thousand समझ लो। इसमें सारी फीसेज इंक्लूडेड होती है। ये देखो, ये सारी fees, annual fees, development fee, library का डिपॉजिट, जिम खाना की फ़ीस, आइडेंटिटी कार्ड का डिपॉजिट, सब कुछ इसी में इंक्लूडेड होता है। अगर आप ओपन कैटेगरी या ऑल इंडिया कोटा से हो तो इतनी फीस है which is one lakh forty thousand, भ्रम में मत रहो। और ये सिर्फ एक साल की फ़ीस है, समझे। कमेंट्स में मुझे बहुत सारे डाउट्स आते हैं कि भैया ये एक साल की फ़ीस है या पाँच साल की, तो ये सिर्फ एक साल की फ़ीस रहेगी। भले ये वन लाख फोर्टी थाउजेंड रहने दो या फिर ये थर्टीन थाउजेंड रहने दो या सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रहने दो, ये फ़ीस सिर्फ एक साल की है। पाँच साल के लिए मतलब साढ़े पाँच साल के लिए आपको अलग अलग फ़ीस भरनी पड़ेगी। इसमें सिर्फ साढ़े चार साल के लिए फ़ीस भरनी होती है, बाकी तो आप इंटर्नशिप में आपको स्टाइपेंड मिलता है तो थोड़ा बहुत तो कवर हो जाएगा, इतना ज़्यादा नहीं मिलता। अभी almost twenty thousand twenty two thousand stipend की थी, उसमें भी एटीन थाउजेंड मिलती है, एंड उसमें भी कितनी एग्जैक्ट मिलती है मुझे ठीक से पता नहीं, because मैं थर्ड माइनर स्टूडेंट हूँ, इंटर्नशिप में नहीं हूँ। इंटर्नशिप में जाऊँगा तब आपको अच्छे से बताऊँगा, ठीक है। ये देखो, तो इतनी अच्छी आ, मतलब ये होता है फ़ीस स्ट्रक्चर। कोई भी कॉलेज देख लो, आ, फीस इसी के अराउंड होगी। ये फ़ीस आपको लगता होगा कि वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड होती है, नहीं, ये फ़ीस आ, पिछले साल बढ़ चुकी है एंड बढ़ के हो गई है वन लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, समझे। ई डब्ल्यू एस के लिए इतनी होती है।
अब हमारा वीडियो तो स्कॉलरशिप के बारे में था, तो स्कॉलरशिप पे आते हैं। देखो, Government Scholarships है MBBS में, महाराष्ट्र में एडमिशन लेते हो तो मुझे सिर्फ एक ही स्कॉलरशिप पता है, वो है Mahadbt. यही स्कॉलरशिप आप एलेवेंथ या ट्वेल्थ को भी भरते आ रहे होंगे और वही स्कॉलरशिप आपको MBBS में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, समझे। देखो, Mahadbt की स्कॉलरशिप है, स्टेप वाइज जो प्रोसीजर है वो मैंने PDF में डाल रखा है नीचे, आप जाके चेक कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो। आ, नहीं तो फिर बाहर बहुत सारे एजेंट्स मिलते हैं, उनसे आप फॉर्म भरवा लो, या फिर कॉलेज में आ जाओ, वहाँ पे आपको एजेंट्स मिल जाएंगे, या फिर क्लर्क ही भर के दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है, समझे। मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया है, एलिजिबिलिटी आपको पता है, आपको गवर्नमेंट क्या मतलब गवर्नमेंट कोटा से एडमिशन लेना पड़ेगा, कैप राउंड से सीधा। एप्लीकेशन प्रोसेस इजी है, आ, आपको भी समझ जाएगी, या फिर किसी को दे दो, सबसे इजी है वो तो। खुद करना चाहते हो तो फिर खुद भी कर सकते हो, थोड़ा रिस्क है बट कर सकते हो, ठीक है। डॉक्यूमेंट तो पता है आपको, इनकम सब तरफ लगता है, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होगा, वैलिडिटी अब तक आपने निकाली होगी, नहीं निकाली है तो जल्दी निकालो, वैलिडिटी की वजह से बहुत सारी दिक्कतें आती है, मुझे पता है कितनी दिक्कतें आती हैं, ठीक है। मार्कशीट्स, सर्टिफिकेट्स, जो कुछ है आपके पास सब रेडी रखना है एक फ़ाइल में, बहुत काम में आती है चीज़ें एडमिशन के टाइम, भागा दौड़ी नहीं करनी पड़ती। स्कॉलरशिप बेनिफिट्स, अगर बेनिफिट्स के बारे में बात करें तो ये स्कॉलरशिप आपकी tuition fees, exam fees cover करेगी। जैसे मैंने एग्जांपल में बताया था अच्छे से कि uh, कैसे आपका फ़ीस स्ट्रक्चर है और कैसे स्कॉलरशिप से इंस्टीट्यूशन की फ़ीस कवर अप होती है, ऐसा होगा, ठीक है। And renewal and continuation, sorry continuation. तो मैं आपको बता दूं कि हर साल आपको Mahadbt की स्कॉलरशिप भरनी पड़ेगी, ठीक है। फॉर्म हर साल भरना पड़ेगा, जैसे आप हर साल फ़ीस भरते जाओगे वैसे आपको हर साल स्कॉलरशिप भी भरनी पड़ेगी, क्योंकि एक भी साल अगर आप फेल होते हो, Mahadbt की स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए फेल होते हो, तो आपको पूरी फ़ीस भरनी पड़ सकती है। पूरी फ़ीस कितनी है? It is almost one lakh forty thousand. तो इतनी फ़ीस भरने का क्या फ़ायदा? बिल्कुल नहीं ना, फ़ायदा ही नहीं है। तो इसके लिए अच्छे से ध्यान रखो, अपना फॉर्म भर लो खुद का, ठीक है। खुद भर लो, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता। मुझे पहले लगता था कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, लेकिन बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं होता। खुद से करते जाओ, स्टेप्स लिखे होते हैं सारे, बहुत ज़्यादा ईजी होता है, बट ज़्यादा रिस्क भी मत लेना, ठीक है। टाइप्स ऑफ scholarships, तो महाराष्ट्र से हो तो सिर्फ एक ही स्कॉलरशिप है Mahadbt की, बाकी स्कॉलरशिप्स है लेकिन ज़्यादा श्योरिटी नहीं है कि वो स्कॉलरशिप्स आपको आपको मिलेंगी, ठीक है। आ, बस Mahadbt स्कॉलरशिप है जिसकी सबसे ज़्यादा श्योरिटी है, वो आपको मिलेगी ही मिलेगी, कहीं नहीं जा रही, गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप है, ठीक है, समझा। अब देखते हैं चैलेंजेस। चैलेंजेस वैलेंजेस कुछ नहीं होते, इजीली फॉर्म फिल कर सकते हो आप, सबको स्कॉलरशिप मिल जाती है। बस कुछ होते हैं जिनके पास थोड़े फर्जी डॉक्यूमेंट होते हैं, तो ट्राई करो फर्जी डॉक्यूमेंट ना हो, सब ओरिजिनल चाहिए, सब एक बार जमा करके रख लो, बाद में कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। सक्सेस स्टोरी, सक्सेस स्टोरीज क्या होता है? स्कॉलरशिप सबको मिलती है, नो सक्सेस स्टोरीज, ठीक है। एफ ए क्यूज, कुछ आपको डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल ही सकते हो, कमेंट सेक्शन पूरा का पूरा खुला है, ठीक है। कंक्लूजन, रिकैप, ठीक है, आप रिकैप पे आते हैं। <coughs> अब आपको रिकैप बताना हो तो ऑल इंडिया कोटा से अगर आप एडमिशन लेते हो, किसी भी स्टेट से हो, कौन से भी कैटेगरी से हो, O B C, S T, S C या ओपन, कोई भी कैटेगरी हो, आपको फुल फीस भरनी पड़ेगी। फुल फीस कितनी है? One lakh forty thousand. अगर आप महाराष्ट्र से एडमिशन लेते हो तो आपको फीस भरनी पड़ेगी थर्टीन थाउजेंड। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हो। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हो तो आपको हाफ फीस भरनी पड़ेगी, जो होती है almost sixty to seventy five thousand, ज़्यादा नहीं होती उससे, ठीक है। आधी की आधी फीस भरनी पड़ती है। ई डब्ल्यू एस में भी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है। अब जो बच्चे बोलते थे कि मेरे पेरेंट्स की इनकम आठ लाख से ऊपर है, समझे उनको, और कुछ बोलते थे मेरे पेरेंट्स की इनकम आठ लाख से नीचे है तो मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी या नहीं, तो मैं आपको बता दूं, आठ लाख से अगर इनकम नीचे है, सॉरी आठ लाख से इनकम नीचे है तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, और आठ लाख से इनकम ऊपर है तो आपको फ्रीशिप मिलेगी। डिफरेंस क्या है? कुछ भी नहीं, फीस उतनी ही भरनी पड़ती है, नाम अलग अलग है, थोड़े बहुत बेनिफिट्स के डिफरेंस है, ज़्यादा नहीं, बट दोनों को स्कॉलरशिप मिल जाती है, समझे। एनकरेज करो एलिजिबल स्टूडेंट्स को, तो एनकरेज तो कर ही रहा हूँ मैं। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कर दो, फॉर्म फिल कर दो। मुझे पता है आपके बहुत ज़्यादा पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे, फिर भी बचते तो बोलो मुझे, ठीक है। आ, जैसे मैंने आपको बताया था, आप VLOGO MEDICAL देख रहे हैं, मैं भी देखूँ, ठीक है। अगर आ, आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करो, अगर ज़्यादा पसंद आया तो शेयर करो, और ऐसा लगा हो कि मोटिवेशन मिला हो थोड़ा सा कि हाँ M B B S easy है, फीस ज़्यादा नहीं है, स्कॉलरशिप मिलती है, ऐसा है वैसा, तो सब्सक्राइब करो। जैसे मैंने आपको कहा था, सब्सक्राइब का बटन है, ऐसे प्रेस कर दो, पैसे नहीं लगते, फ्री में होता है, सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। और ये मैं हूँ, नहीं बताना, ठीक। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then stay tuned.